Hello learners, आज का जो वीडियो होगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से भी और आपके लाइफ के भी दृष्टिकोण से। जैसा कि आप जानते हैं कि छोटे-छोटे झगड़ा होने पर, झमेला होने पर हम लोग बोलते हैं एक दूसरे को कि I will see you in court. और हम लोग के जो जीवन काफ़ी जो हमारा समय होता है, जीवन होता है, हम लोग उसके बारे में काफ़ी ज़्यादा सोचते हैं या हमारे दिमाग में काफ़ी रहता है कि कोर्ट का क्या ऑर्डर आ रहा है, supreme Court का ऑर्डर क्या आ रहा है, <clears throat> हाई कोर्ट का ऑर्डर क्या आ रहा है। और छोटी-छोटी बातों में तो हम लोग तो कोर्ट को दिखाई देते हैं, ठीक है हम तुम्हारे ऊपर कोर्ट केस करेंगे। अगर हमारे कोई किसी अधिकार को कोई छीन लेता है हमसे या हनन करता है तो हम कोर्ट के पास जाते हैं और कोर्ट में जाकर याचिका दायर करते हैं। तो आज का क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये एग्जाम के दृष्टिकोण से 2024 एग्जाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट तो है ही, साथ ही साथ आपके जीवन के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखिएगा। आप लाइक करना भूल जाते हैं, लाइक आप, आप लाइक ज़रूर कीजिए, इससे मेरे को काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए आज का जो वीडियो है मैं शुरू करने जा रहा हूँ। देखिए आज का हमारा जो प्रश्न है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के गठन तथा कार्यों की चर्चा कीजिए। आप जानते हैं कि अंतिम फैसला जो सुनाने का अधिकार है किसी को, वो है सर्वोच्च न्यायालय का, यानी supreme Court का। यानी supreme Court का जो ऑर्डर आ गया, जो फैसला हो गया, उसको कोई काट नहीं सकता, वही सब सर्वोपरि मान्य होता है। तो चलिए देख लेते हैं supreme Court का गठन और कार्य क्या है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके 2024 एग्जाम के लिए, political science सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। चलिए देखिए, भारत में संगठनात्मक व्यवस्था को अपनाया गया है, लेकिन न्यायपालिका को एकीकृत बनाया गया है, अर्थात सर्वोच्च न्यायालय से लेकर निम्नतम स्तर के न्यायालय एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। देश की राजधानी दिल्ली में स्थित सर्वोच्च न्यायालय भारतीय न्यायालय न्याय व्यवस्था में शीर्ष स्थान पर है। इसकी स्थापना संविधान की धारा 224 के अंतर्गत हुई है। सर्वोच्च न्यायालय का गठन देखिए, गठन देखिए, भारत के मूल संविधान के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश एवं सात अन्य न्यायाधीश थे। संविधान के अनुच्छेद 24 ए वन के अनुसार अंतर्गत संसद को अधिकार प्राप्त है कि वह कानून बनाकर न्यायाधीशों की संख्या बदल सकती है, लेकिन संसद यह संख्या अर्थात एक मुख्य न्यायाधीश एवं सात अन्य न्यायाधीश घटा नहीं सकते। समय समय पर सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बदली जाती है। वर्तमान में संसदीय अधिनियम 2009 द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश और तीस अन्य न्यायाधीश है। इसके अतिरिक्त आवश्यकता अनुसार भारतीय संविधान तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की व्यवस्था करता है। चलिए और देख लेते हैं गठन के बारे में आपने जाना। सर्वोच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार, यानी इस कहाँ कहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय काम कर सकता है, कार्य करने का क्षेत्र क्या है। आरंभिक और उन्नयन क्षेत्राधिकार। संविधान के अनुच्छेद 131 में सर्वोच्च न्यायालय को निम्नलिखित विषयों पर आरंभिक और उन्नयन क्षेत्राधिकार दी गई है। नंबर वन कौमे संघ सरकार तथा एक या एक से अधिक राज्यों के बीच उत्पन्न विवाद। एक तरफ केंद्र सरकार तथा एक या एक से अधिक राज्य और दूसरी तरफ एक राज्य या एक से अधिक राज्यों के बीच उत्पन्न विवाद। दो या दो से अधिक राज्यों के मध्य उत्पन्न विवाद। समवर्ती आरंभिक क्षेत्राधिकार। नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा उच्च न्यायालय एवं सर्वोच्च न्यायालय दोनों करता है, इसलिए नागरिकों के मौलिक अधिकार संबंधित मामलों को भी सीधे दोनों में से किसी भी न्यायालय में लगाया जा सकता है। अतः यह समवर्ती आरंभिक क्षेत्राधिकार है जो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा हेतु सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय संविधान के अनुच्छेद 32 और 226 के अनुसार वंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण तथा अधिकार परीक्षा का लेख जारी कर सकता है। अपीलीय क्षेत्राधिकार। सर्वोच्च न्यायालय भारत का अंतिम अपीलीय न्यायालय है। राज्यों के उच्च न्यायालयों के निर्णय के विरुद्ध यह अपील सुनाता है। सर्वोच्च न्यायालय के अपीलीय क्षेत्राधिकार को हम निम्नलिखित चार भागों में बांट सकते हैं। क में देखिए, संवैधानिक। संविधान के अनुसार 132 वन के अनुसार अगर उच्च न्यायालय किसी मामले के संबंध में यह प्रमाण पत्र दे कि इस इन इनमें से संविधान की व्याख्या से संबंधित कानून का कोई प्रश्न निहित है तो उस मामले की अपील सर्वोच्च न्यायालय में की जा सकती है।
अनुच्छेद 136 दो के अनुसार अगर उच्च न्यायालय किसी मामले में ऐसा प्रमाण पत्र न दे पर सर्वोच्च न्यायालय को विश्वास हो जाए कि उस निर्णय में कानून का प्रश्न निहित है तो सर्वोच्च न्यायालय स्वयं विशेष आज्ञा देकर उस मामले की सुनवाई कर सकता है। दीवानी संविधान का अनुच्छेद 133 के अनुसार सर्वोच्च न्यायालय को दीवानी मामले में उच्च न्यायालयों के निर्णय के विरुद्ध अपील सुनने का अधिकार प्राप्त है, लेकिन अपील करने के लिए दो शर्तें हैं। नंबर वन, यदि उच्च न्यायालय यह प्रमाण पत्र दे कि संबंध विवादों में कानून की व्याख्या में व्याख्या से संबंधित सारपूर्ण प्रश्न निहित है। नंबर दो, यदि उच्च न्यायालय यह प्रमाण दे दे कि संबंध मुकदमा सर्वोच्च न्यायालय में अपील करने योग्य है। फौजीदारी फौजीदारी अर्थात दंड संबंधित मामलों की अपील भी सर्वोच्च न्यायालय में की जाती है, लेकिन यह अपील उच्च न्यायालय के विरुद्ध तभी की जा सकती है जबकि उच्च न्यायालय ने अपने अधीनस्थ न्यायालय द्वारा किसी अभियुक्त व्यक्ति के दोष मुक्ति के आदेश को उलट दिया है और उसको मृत दंडादेश दिया है। उच्च न्यायालय यह न यह ने अपने अधीनस्थ न्यायालय से किसी मामले का विचार करने के लिए अपने पास मंगा लिया है और ऐसे विवाद में अभियुक्त व्यक्ति को सिद्ध दोष ठहराया है, अर्थात उसको मृत दंडादेश दिया है। उच्च न्यायालय यदि प्रमाणित करता है कि मामला सर्वोच्च न्यायालय में अपील की जाने योग्य है। वशिष्ठ संविधान के अनुच्छेद 136 द्वारा सर्वोच्च न्यायालय को विशिष्ट शक्ति प्रदान की गई है। इसके अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय अपने विवेकानुसार भारत के राज्य क्षेत्र में किसी न्यायालय या अधिकरण द्वारा किसी विवाद या मामले में पारित किए गए या दिए गए किसी निर्णय, डिग्री, अवधारणा, दंडादेश या आदेश की अपील के लिए विशेष इजाज़त दे सकेगा। लेकिन इस असीम शक्ति का एक अपवाद यह है कि सैनिक न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध सर्वोच्च न्यायालय में अपील नहीं की जा सकती। परामर्शी क्षेत्राधिकार संविधान का अनुच्छेद एक के अनुसार राष्ट्रपति जब चाहे किसी भी महत्वपूर्ण संवैधानिक मामले, समझौते, या सार्वजनिक महत्व के प्रश्न से संबद्ध किसी भी विषय को सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष विचारार्थ रख सकता है। सर्वोच्च न्यायालय सलाहकार की हैसियत से अपनी राय राष्ट्रपति को दे सकता है, लेकिन राष्ट्रपति के लिए यह परामर्श स्वीकार करना अनिवार्य नहीं है। संविधान के अनुच्छेद 317 वन के अनुसार लोक सेवा आयोग का कोई भी सदस्य तब तक राष्ट्रपति द्वारा पदच्युत नहीं किया जा सकता जब तक कि सर्वोच्च न्यायालय उसे इस संदर्भ में सलाह नहीं दे। ठीक है, और भी देखिए सर्वोच्च न्यायालय का बहुत सारा अधिकार है। आवृत्ति संबंधी क्षेत्राधिकार, सर्वोच्च न्यायालय को यह अधिकार प्राप्त है कि वह अपने द्वारा किए गए किसी निर्णय या आदेश का पुनरीक्षण या अवलोकन करके अपनी पूर्ण निर्णय सुधार सके। उदाहरण के लिए उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में सर्वोच्च न्यायालय ने गोलकनाथ के मुद्दे मुकदमे एवं शंकरी प्रसाद और सज्जन सिंह के मुकदमे में दिए गए निर्णय को रद्द घोषित किया था। अभिलेख न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है। अभिलेख न्यायालय का अभिप्राय दो तथ्यों से है। एक नंबर, सर्वोच्च न्यायालय के अभिलेख भारतीय क्षेत्र के अंतर्गत सभी जगह साक्ष्य के रूप में प्रस्तुत किए जाएंगे और किसी भी न्यायालय में उनकी प्राथमिकता के विषय में संदेह उत्पन्न नहीं किया जा सकता। जब सर्वोच्च न्यायालय इस दृष्टि से अभिलेख न्यायालय हो जाता है तो उसे यह अधिकार भी हो जाता है कि वह किसी को भी अपने अपमान के लिए दंड दे सकता है। अन्य अधिकार, उपयुक्त अधिकार क्षेत्र के अलावा सर्वोच्च न्यायालय अन्य अभिन्न प्रकार के कार्य भी संपन्न करता है। नंबर वन, सर्वोच्च न्यायालय संघीय व्यवस्था में संतुलन बनाए रखता है। यह अपने लेखों और आदेशों से प्रशासनिक न्यायाधि न्यायाधिकरणों को नियंत्रित करता है। अपने कार्यों को सुचारू ढंग से संचालन करने के लिए अपने कर्मचारियों तथा पदाधिकारियों पर नियंत्रण रखता है। नंबर चार, न्याय प्रक्रिया में एक रूपता लाने के लिए सभी न्यायालयों पर निगरानी रखता है। नंबर पाँच, सर्वोच्च न्यायालय केंद्रीय तथा राज्य सरकारों द्वारा पारित किसी विधि की संवैधानिकता की जांच करता है तथा किसी भी असंवैधानिक विधि को अवैध तथा अमान्य घोषित करता है। तो ये आप लोगों ने देख लिया कि सर्वोच्च न्यायालय का गठन और उसके कार्य क्या है। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।